अगर आप सक्सेस होना चाते हो तो आपको वो चीजे करनी होगी जो लोग नहीं करना चाते हैं क्योंकि जीत अगर निश्चित हो तो कायर भी लड़ सकते हैं अरे बादूर तो वो कहलाते हैं जो हार निश्चित हो फिर भी मैदान नहीं छोड़ते इसलिए जो शोर मचाते हैं भीड में भीड बनकर ही रह जाते हैं वही पाते हैं जिन्दगी में काम्याबी जो खामोशी से अपना काम कर जाते हैं उस्तों जीतने वाला ही नहीं बलकि कहां पर हारना है ये जानने वाला भी महान होता है क्या खूब कहा है किसी ने जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा और जो चल रहा है उसके पाओं में जरूर छाला होगा बिना संगर्श के चमक नहीं मिलती जो जल रहा है तिल-तिल उसके दिये में जरूर उंजाला होगा और जब भविश्य धुंदला पड़ने लगे तब आपको अपने वर्तमान पर फोकस करने की जरुवत है और तुमारे अंदर भी वो सब कुछ है जो तुमें इस दुन्या का सामना करने के लिए चाहिए इसलिए आपको भी जिंदिगी में रिस्क लेने चाहिए क्योंकि सबसे बड़ा रिस्क कोई रिस्क ना लेना है और जब आसानी से कुछ ना मिले तो उदास मत होना मिल जाएगा सब तो फिर कोशिश क्या करोगे सपने सब हकिकत नहीं होते अगर हकिकत होंगे सब तो फिर सपने क्या देखोगे जो मंजिलों को पाने की चाहत रखते हैं वो सम्मुंदरों पर भी पत्थर के पुल बना देते हैं दोस्तो जीवन में कभी किसी को कुसुरवार ना बनाए अच्छे लोग खुशय लाते हैं और बुरे लोग तजुर्बा लाते हैं हर वक्त क्यों सोचे की बुरा होगा कुछ ना मिले तो क्या हुआ तजुर्बा तो नया होगा और जब तूटने लगी होसले तो याद रखना बिना मेहनत के तक तो ताज नहीं मिलते डूंड लेते हैं अंधेरों में मंजिल अपनी क्योंकि जुगनु कभी रौष्णी के मौताज नहीं होते दोस्तो एक बात हमेशे याद रखना विजेता से कभी नहीं पूछा जाएगा कि क्या उसने सच कहा या नहीं और हारे हुए से कभी पूछा ही नहीं जाएगा कॉन्फिडेंस यह नहीं है कि लोग आपको पसंद करेंगे ही बलकि कॉन्फिडेंस यह है कि जब वो पसंद भी ना करे तब भी आप ठीको दोस्तों अमीर इतने बनो कि आप कीमती से कीमती चीजों को चाहो तो उसे खरीद सको और कीमती इतने बनो कि इस दुन्या का अमीर से अमीर भी आपको खरीद ना सके दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो इसे शेयर जरूर कीजेगा ताकि हमारे भारत देश का हर एक वो सक्ष सफल हो पाए जो कुछ बड़ा करना चाहता है इसलिए वक्त कम है जितना दम है लगा दो हर पाए जितना चाहता है